अगर हम साउथ के एक्टर्स की बात करें तो Soorya उन चुनिंदा एक्टर्स में से एक हैं जिनकी मूवीज़ का इंतज़ार लगभग सभी लोग करते हैं। ऐसे में रोलेक्स का किरदार तो किसी के जहन से अभी तक निकल ही नहीं पाया है। अब इन सब के बीच में विक्रम के रोलेक्स भाई यानी कि तमिल स्टार Soorya आने वाले दिनों में इंडियन सिनेमा के लिए बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स लेकर आ रहे हैं। बीते दिनों जब उनकी फिल्म कंगुवा का पहला लुक सामने आया तो सिनेमा फैंस की धड़कनें ही बढ़ गई। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आप लोगों ने मेरा MBA चाय वाले के साथ पॉडकास्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है लिंक, उस पर जाके जरूर देखिएगा। आपको पता चलेगा कि MBA चाय वाला ने आखिर क्या कहा जब मैंने उनसे पूछा कि भैया जो 30 लाख रुपए खाए हैं उसका क्या जवाब है, या ये जितनी एफआईआर हुई हैं उनके ऊपर क्या कहना चाहते हो। आरोप प्रत्यारोप बहुत लग रहे हैं, कहीं तो जवाब देना ही पड़ेगा। इस पॉडकास्ट में हम लोगों ने हर एक उस चीज़ के बारे में बात करी है जितनी भी चीज़ों को लेकर MBA चाय वाले को सोशल मीडिया पर एक्सपोज किया गया है। जाके वीडियो ज़रूर देखिएगा और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। 10 भाषाओं में बन रही इस पीरियड ड्रामा फिल्म का लुक ही बता रहा है कि ये स्क्रीन पर कितनी एपिक होने वाली। अब बात सामने आ रही है कि सिर्फ कंगुवा ही नहीं बल्कि एक और शानदार पीरियड ड्रामा फिल्म में Soorya जबरदस्त किरदार निभाने जा रहे हैं। Soorya दरअसल तमिल सिनेमा के सबसे बड़े स्टार्स में से एक है और साउथ में उनकी फैन फॉलोइंग बहुत जबरदस्त है। पिछले साल आई कमल हसन स्टार फिल्म विक्रम में Soorya का एक छोटा सा कैमियो था गैंगस्टर का। गैंगस्टर के किरदार मतलब कि रोलेक्स भाई के रोल में Soorya को देखकर लोगों का मुंह खुला रह गया था। हिंदी ऑडियंस में भी Soorya के इस किरदार को काफी पसंद किया गया था। अब उनका अगला प्रोजेक्ट हिंदी ऑडियंस के लिए और भी बड़ी ट्रीट लेकर आ सकता है। दरअसल रिपोर्ट्स की माने तो रंग दे बसंती और दिल्ली सिक्स जैसी फिल्म बनाने वाले डायरेक्टर राकेश ओम प्रकाश मेहरा के अगले प्रोजेक्ट में Soorya लीड रोल करने वाले हैं। मेहरा पिछले काफी समय से भारत के सबसे बड़े महाकाव्यों में से एक महाभारत पर बेस्ड एक फिल्म पर काम कर रहे हैं। इस फिल्म की कहानी सूर्यपुत्र कहे जाने वाले किरदार कर्ण पर आधारित होगी। रिपोर्ट्स में यही बताया गया है कि ये दो पार्ट की एपिक फिल्म होगी। मूवी के 2024 तक फ्लोर्स पर जाने की पूरी उम्मीद है। रिपोर्ट्स के सूत्रों के हवाले से ये बताया गया है कि कर्ण जैसा कॉम्प्लेक्स किरदार पर्दे पर उतारने की कोशिश अभी तक किसी ने नहीं करी। इस किरदार के लिए राकेश ओम प्रकाश मेहरा और उनके पार्टनर्स को एक ऐसे एक्टर की तलाश है जो बड़ी आसानी से एक जोन से दूसरे जोन में जा सके, और इस काम के लिए Soorya से बेहतर कौन हो सकता है। ये एक बड़ी पैन इंडिया मूवी होने वाली है और बाकी किरदारों के लिए इंडिया की दूसरी इंडस्ट्री से भी एक्टर्स को लिया जाएगा, जिससे कि सभी लोग इससे कनेक्शन फील कर सकें। अब सबसे बड़ी बात यह है कि रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म की स्क्रिप्ट वगैरह ऑलरेडी फाइनल हो चुकी है और डायरेक्टर फिलहाल प्री प्रोडक्शन स्टेज पर काम कर रहे हैं। इस फिल्म की ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी आने वाले दिनों में जल्द ही कर दी जाएगी। राकेश ओम प्रकाश मेहरा पिछले काफी समय से कर्ण के किरदार पर बनने वाली इस फिल्म पर काम कर रहे हैं। रिपोर्ट्स बताती हैं कि पहले वो इसे ढाई घंटे की एक फीचर फिल्म बनाना चाहते थे, लेकिन इस कहानी के किरदार और एंगल्स इतने ज्यादा थे कि उन्होंने इसे दो पार्ट्स में बनाने का फैसला किया। हालांकि आज की तारीख में हम खुद ही देख रहे हैं कि दो पार्ट्स में जो मूवीज बनती हैं वो अच्छा पैसा पीटती हैं। पहले पार्ट में हाइप बनती है, दूसरे पार्ट में तो मतलब क्या ही बताएं।
इसके अलावा पिछले साल आ, कुछ रिपोर्ट्स में भी कहा गया था कि राकेश ओम प्रकाश मेहरा ने शाहिद कपूर को कर्ण के किरदार के लिए फाइनल किया था, लेकिन जब फिल्म के दो पार्ट्स में बनने पर बात आई तो शाहिद इस प्रोजेक्ट से अलग हो गए। Soorya की बात करें तो उनकी फिल्म कंगुआ भी एक पीरियड एक्शन ड्रामा है जो दो पार्ट्स में आने वाली है। इसके अलावा उनकी फिल्म वाड़ी वासल भी पाइपलाइन में है और जल्द ही इसकी रिलीज डेट वगैरह अनाउंस कर दी जाएगी। कैथी टू में उनका रोलेक्स भाई वाला किरदार मेन विलन भी बनने वाला है। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को एक तरीके से ऐसा लगता है कि आने वाले समय में Soorya अपने लेवल पर एक अलग ही एक अलग ही स्केल देने वाले हैं और इन सभी चीज़ों को देखते हुए ऑब्वियस सी बात है हर कोई एक्साइटेड भी। आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।
को ट्रोल किया ये झुका नहीं, इसको पनौती बोला ये झुका नहीं, और अभी तक पनौती बोल रहे हैं। यूनिकॉर्न को गाली दे रहे हो। अभी एक बहुत अच्छा शार्क टैंक शो आ रहा था, उसको आपने गाली दी, उनके शार्क्स को आपने गाली दी। हाँ। आप इस देश का सबसे बड़ा ग्रुप अडानी ग्रुप जो सेकंड वेल्थीएस्ट है उसको आप गाली दे रहे हो, आप लोकल बिजनेसमैन को गाली दे रहे हो, आप MBA Chaiwala को गाली दे रहे हो, आप यूट्यूबर्स को गाली दे रहे हो, आप क्रिएटर्स को गाली दे रहे हो, आप मोटिवेशनल स्पीकर को गाली दे रहे हो, जो आदमी अपने कोर्स बेच रहा है उसको गाली दे रहे हो, जो अपनी चाय बेच रहा है उसको आप गाली दे रहे हो, कोई आदमी अपना परफ्यूम बेच रहा है उसको गाली दे रहे हो। तो मुझे ये, आप क्रिकेटर्स को, आपने शुभमन गिल को नहीं छोड़ा। मेरे, मैं फ्लाइट में जाता हूँ अभी तो मेरे पीछे से लोग हूटिंग करते कि फ्रॉड जा रहा है, मेरे को पता है क्या मैं उसे भिड़ू क्या, बहुत मेरे को प्रताड़ित किया मेरे को जिस हिसाब से प्रेशर दिया, मेरे को कभी लगता है मैं चालीस बयालीस साल का एक बड़ा पॉलिटिशियन हूँ जिसके पीछे दुश्मन लगा है।
मतलब ये जो
आज की दुनिया में वीडियोस पे आपको भरोसा नहीं करना चाहिए। इस देश को पता नहीं कौन लोग, कौन लोग है खोखला करने की कोशिश कर रहे हैं, हर चीज को हिट कर रहे हैं। तू दो हजार करोड़ का नुकसान करके
माफिया है सर, ये माफिया है, ये वर्ड में बोलूंगा माफिया है।
मैंने आपको गाली दी, मैंने आपको फ्रॉड घोषित किया, मैंने आपको फेक बोला, मैंने आपको स्कैमर बोला, मैंने आपको ज्ञान ही दिया ना, आप तो मैं ही परेशान हो गया मेरे को कि वो ज्ञान फिर से।